देवरिया जिले के एक स्कूल के प्रबंधक के खिलाफ उसी स्कूल की छट्वियों की छात्रा ने छेडखानी का केस दर्ज कराया है। चेडखानी का आरोप चात्रा ने लगाया है। देवरिया ने लगाया है। क्या का रहिए? फिस के लिए नहीं देगे। आप क्या का बाधे। आप क्या क्या थे बाधे लगाते रहे हैं। इस मामले में जेल गए प्रबंधन की पत्नी शुकरवार को अपनी नीजी वाहन से करीब 26 चात्राओं के साथ SP आफिस पहुँची उन्होंने पती को फसाय जाने की दलील दी उनकी बात सुनने के बाद SP संकल्प शर्मा ने सवाल किया कि इतनी छोटी बच्ची क्यों जूट बोलेगी उसकी क्या अदावत है इस एक ग्राम प्रधान की पत्नी ने बताया कि कुछ बच्चों की फीस नहीं जमा है और इसकी के चक्कर में उसने फसाया है पुलिस सूत्रों के मुताबिक जिस छात्रा ने आरोप लगाया उसकी फीस जमा है जाच परताल में यह बात सामने आई है स्कूल के प्रबंधक के खिलाफ जब तारी पड़ी थी तो पुलिस ने उन्हें बुलाया भी था पहले तो मामले में समझोता करने का प्रयास किया गया जब दूसरा पक्ष नहीं हुआ तो केस दर्ज कर लिया गया एसपी संकल्प शर्मा ने बताया कि मामले की विवेचना की जा रही है पीडिता का बयान पुलिस के लिए अहम है इस आधार पर केस कर लिया गया एसपी संकल्प शर्मा ने बताया कि मामले की विवेचना की जा रही है पीडिता का बयान पुलिस के लिए अहम है इस आधार पर केस दर्ज कर लिया गया है